इनडेफिनेट लीव टू रिमेन देती है पाँच साल के बाद। और पाँच साल के बाद अगर एक साल और आप रुकते हैं इनडेफिनेट लीव के बाद तो आपको UK में सिटीजनशिप मिल जाती है। तो यह अभी तक का रूल है, लेकिन स्वागत है दोस्तों आपका आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा इमिग्रेशन रिलेटेड जो न्यूज़ आई है वो बताने वाला हूँ। वीडियो में आगे जाने से पहले आपको बता दूँ कि अभी बज रहे हैं शाम के पौने नौ। आप मेरे सामने देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा नज़ारा है। ये समुंदर है, इसे बैरी आइलैंड कहते हैं। ये मेरे घर से काफ़ी नज़दीकी में है। यहाँ पे अभी शाम को ड्यूटी होने के बाद मैं ऐसा ही थोड़ा घूमने आया और घूमते समय मैंने सोचा क्यों ना उस टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए जिस पे हमने बनाया नहीं। ये न्यूज़ काफ़ी दिनों पहले आई है, लेकिन मुझे समय नहीं मिला, उसके कारण मैंने इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाया, लेकिन आज समय मिला है तो इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ। जैसे कि आपको पता ही होगा कि UK गवर्नमेंट कंसिडर कर रही है ILR, जिसे इनडेफिनेट लीव टू रिमेन कहा जाता है UK में, और जिसे दूसरे देशों में परमानेंट रेसिडेंसी भी कहा जाता है। उसका ड्यूरेशन परमानेंट रेसिडेंसी के लिए एलिजिबल होने के लिए जो ड्यूरेशन था पहले पाँच साल का, उसको एक्सटेंड करने का सोच रही है UK गवर्नमेंट, जिसे पाँच साल से बढ़ाकर वे आठ साल करना चाहते हैं। यानी कि अगर अभी ऐसा है कि अगर आप स्किल्ड वर्कर वीज़ा पे या तो डिपेंडेंट वीज़ा पे UK में है तो आपको UK गवर्नमेंट पाँच साल अगर आपने UK में कंप्लीट कर देते हैं बिना किसी लॉ को ब्रेक किए, तो आपको UK गवर्नमेंट यहाँ पे इनडेफिनेट लीव टू रिमेन देती है पाँच साल के बाद। और पाँच साल के बाद अगर एक साल और आप रुकते हैं इनडेफिनेट लीव के बाद तो आपको UK में सिटीजनशिप मिल जाती है। तो यह अभी तक का रूल है, लेकिन जैसे ही ऋषि सुनाक UK के प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने काफ़ी सारे चेंजेस लाने स्टार्ट कर दिए है UK में इमिग्रेशन से रिलेटेड। जब वो प्राइम मिनिस्टर बने थे तो ऐसा लग रहा था कि क्योंकि यह एक खुद इमिग्रेंट प्राइम मिनिस्टर है तो UK में जो इमिग्रेंट्स आते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छे रूल्स लाएंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल्स ला रहे हैं इन दिनों में UK में इमिग्रेंट्स के लिए। तो ये न्यूज़ सुनकर काफ़ी सारे लोगों को लग रहा होगा कि क्या अभी हमको आठ साल UK में रहना पड़ेगा ILR के लिए। तो मुझे लगता है कि जो पहले से UK में आ चुके हैं उनके लिए जो रूल पहले था, जैसे पाँच साल का था, वो रूल आगे भी रहेगा, लेकिन जो नए कैंडिडेट्स, जो नए लोग UK में आएंगे, ये रूल आने के बाद उन लोगों के लिए यह रूल लागू हो सकता है अगर ऐसा रूल आता है तो। लेकिन जो पहले से UK में है तो मुझे नहीं लगता कि उनके लिए UK गवर्नमेंट ये रूल लेके आएगी। और अगर यह रूल सभी के लिए लागू हो जाता है तो काफ़ी सारे लोग UK को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि आपको जैसे जानते हैं कि अगर आप नर्स है तो नर्सेस के लिए न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में जो ऑलरेडी UK में काम करते हैं उन नर्सेस के लिए ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है। अगर UK गवर्नमेंट ऐसे कदम उठाती है तो UK गवर्नमेंट को ही इस रूल का नुकसान उठाना पड़ेगा, ना कि नर्सेस को और बाकी इमिग्रेंट्स को। अगर और इसके साथ साथ UK गवर्नमेंट ये भी सोच रहा है कि जो लोग इनडेफिनेट लीव टू रिमेन लेना चाहते हैं उनको स्कूल सेक्टर में, हेल्थ केयर सेक्टर में काम करना पड़ेगा ताकि उनका जो क्रिमिनल चेक्स है वो बराबर हो पाए। जैसा कि अगर आप जानते होंगे स्कूल्स में जो पढ़ाते हैं, जो हॉस्पिटल्स में काम करते हैं, उनको हमेशा अपना कैरेक्टर सही रखना पड़ता है, उनके ऊपर किसी भी प्रकार का कन्विक्शन नहीं होना चाहिए, ऐसा होता है। अगर UK गवर्नमेंट ऐसा सोच रहा है कि जिनको इंडेफिनेट लीव टू रिमेन चाहिए उनको ये प्रोफेशंस में काम करना होगा। तो इस जो न्यूज़ का रेफरेंस जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, वो लिंक पे आप क्लिक करके पूरे न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। UK गवर्नमेंट ने अभी तक ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन न्यूज़ ऐसा बता रहा है कि ये चेंजेस आने वाले हैं और UK गवर्नमेंट इन चेंजेस को लाने के लिए सोच रही है। तो अगर आप आने वाले दिनों में UK आना चाहते हैं या तो UK आ चुके हैं तो आप चिंता मत कीजिए, अभी तक UK गवर्नमेंट ने यह रूल लागू नहीं किया। जैसे ये रूल UK गवर्नमेंट लागू करती है तो आपको इस चैनल में डेफिनेटली वीडियो देखने मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में आपको बस यही बताना चाहता था। आशा करता हूँ कि आपको आज का यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you guys for watching this video.